दोस्तों आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और यूट्यूब बेल आइकॉन दबा कर पाए दुनिया की सारी रोचक खबरे फटाफट पाकिस्तान के वजीरे आकाम बनने जा रहे पूर्व क्रिकेट कप्तान इम्रान खान का एक बार जब नरेंद्र मोदी से आमना सामना हुआ था तो वह गुरी तरह घबरा गए थे यह वाक्या 2006 में यहाँ एक सम्मेलन के दौरान हुआ था मोदी उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री थे इस वाक्ये का खुलासा इम्रा नपर लिखी गई पुस्तक इम्रान बसे का इम्रान दर अंटोल स्टोरी में किया गया है इम्रान और मोदी को इस सम्मेलन में वक्ता के तौर पर आमंत्रित किया गया था इमरान को यह जानकारी नहीं थी की मोदी भी उनके पैनल में शामिल हैं वह अपनी सीग पर वैठे ही थे कि उन्होंने देखा कि सामने से मोदी उनकी ओर चले आ रहे हैं प्ली है एम, एक जटके में उनके ठीक सामने आगई जिन्हें देथ कर इमरान सन रह गए उन्होंने नजरे बचाने की कोशिश की लेकिन मोदी ने उनसे गर्ण जोशी के साथ हाथ मिलाया नचाहते हुए भी इमरान को मजबूरन खड़े होना पड़ा मोदी ने इमरान के साथ बातचीट में उनके क्रिकेट कोशल की जम कर सराहना की उन्होंने इम्रान के नित्रित्व में पाकिस्त, नी क्रिकेट टीम और भारतिय टीम के कई मुकाबलों को याद किया इम्रान भी इस बात से हैरान थे कि मोदी के पास क्रिकेट और उनके खेल को लेकर कितनी जानकारी है उन्होंने इम्रान की गैंदबाजी, बल्लेबाजी और कप्तानी तीनों की जमकर सराहना की किताब में बताया गया है कि इम्रान के लिए अचानक हुई यह मुलाकात मुश्किल भरी थी और वहो उस समय मूख होकर रहे गए थे जैसे तैसे उन्होंने अपनी सराहना के लिए मोधी का धन्यवाद किया इम्रान की हालत उस समय और पतली हो गई जब उन्होंने देखा कि कई फोटोग्राफ़ा इस मुलाकात को कैमरे में कैद करने के लिए लबके चले आ रहे हैं किताब के अनुसार मोधी के गुजरात के मुख्यमंत्री रहते 2002 में वहां हुए दंगों के कारण पाकिस्तान में उनकी चवी काफी खराब बनी ही थी और इम्रान को उस समय यह ख्याल दहशत में डाल गया कि यदि इस मुलाकात की फोटो पाकिस्तान के एकपारों में मुख प्रिष्ट पर छप गई तो उनकी राजनीतिक चवी को गहरा जटका लगेगा लेकिन वह उस समय कुछ करने की स्थिती में नहीं थे। किताब में कहा गया कि इम्रान को उस वक्त बड़ी राह ता मिली जब उन्होंने पाया कि पाकिस्तानी प्रेस में इस मुलाकात को लेकर कुछ भी नहीं छपा है और इसकी तस्वीरे सीमा पार नहीं पहुंच पाई हैं। हुआ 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 हैं।